हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं worksheet number 72। Worksheet number 72 Hindi का वर्कशीट है और आज के वर्कशीट में हमें पुनरावृत्ति कार्यपत्रक दिए गए हैं। ये वर्कशीट है क्लास नाइन्थ का, वर्कशीट है 28 December 2020 का। बच्चों, यहाँ एक गद्यांश दिया गया है। इस गद्यांश को हमें ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इससे संबंधित प्रश्नों को हमें सॉल्व करना है। तो बच्चों, सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसमें दिया गया गद्यांश। उन जैसा बर्ड वॉचर शायद ही कोई हुआ हो, लेकिन एकांत के क्षणों में सालिम अली बिना दूरबीन के भी देखे गए हैं। दूर क्षितिज तक फैली जमीन और झुके आसमान को छूने वाली उनकी नज़रों में कुछ कुछ वैसा ही जादू था जो प्रकृति को बांध लेता है। सालिम अली उन लोगों में थे जो प्रकृति के प्रभाव में आने के बजाय प्रकृति को अपने प्रभाव में लाने के कायल होते हैं। उनके लिए प्रकृति में हर तरह एक हंसती खेलती रहस्य भरी दुनिया पसरी थी। यह दुनिया उन्होंने बड़ी मेहनत से अपने लिए गढ़ी थी। तो बच्चों, हमारा जो यह गद्यांश है, यह गद्यांश जो है वह किस चैप्टर की पुनरावृत्ति है? तो यह है Sanvale Sapnon ki yaad, जिसमें पक्षी वैज्ञानिक सालिम अली के बारे में कहा जा रहा है कि सालिम अली क्या थे? एक बर्ड वॉचर थे। बर्ड वॉचर कहने का अर्थ है बच्चों, पक्षियों से प्रेम करने वाला, पक्षियों को समझने वाला। जब भी वह एकांत में होते थे तो वह क्या करते थे? दूर क्षितिज की ओर देखा करते थे। क्षितिज कहने का अर्थ है आसमान की ओर देखा करते थे। और क्या देखते थे वो? नन्ही नन्ही प्यारी प्यारी पक्षियों को देखते थे। बच्चों, सलीम अली की नज़रों में ऐसा जादू था जो प्रकृति को क्या करता था? बांधे रखता था, यानी प्रकृति की खूबसूरती को अपनी नज़रों में समा लेना। प्रकृति की वह खूबसूरती जो कहाँ से कहाँ तक फैली थी? क्षितिज से जमीन तक। क्षितिज कहने का अर्थ है बच्चों आसमान से लेकर के पृथ्वी। क्षितिज शब्द का अर्थ होता है आसमान। सलीम अली उन लोगों में से थे जो प्रकृति के प्रभाव में आने के बजाय प्रकृति को ही अपने प्रभाव में कर लेते थे, यानी वह प्रकृति की उस सुंदरता, उस खूबसूरती को अपने अंदर बसा लेते थे। यानी आप कह सकते हैं कि वो प्रकृति के क्या थे? कायल थे। कायल शब्द का अर्थ होता है प्रेमी, प्रकृति प्रेमी थे वो। प्रकृति प्रेमी सालिम अली की नज़रों में हंसती खेलती रहस्यमयी दुनिया पसरी पड़ी थी। पसरी पड़ी कहने का अर्थ है भरा हुआ था। यह दुनिया उन्होंने बड़ी मेहनत से अपने लिए गढ़ी थी। किसने गढ़ी थी बच्चों? तो पक्षी प्रेमी सालिम अली ने। अब यहाँ देखिए बच्चों, कुछ प्रश्न दिए गए हैं जो गद्यांश से संबंधित है। पहला प्रश्न हमारा है, प्रकृति को क्या बांध लेता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, प्रकृति को सालिम अली की नजरें बांध लेती हैं। प्रकृति को दूर क्षितिज, क्षितिज शब्द का अर्थ तो मैंने आप लोगों को बता दिया। क्षितिज शब्द का अर्थ होता है आसमान, आकाश, कुछ भी कह सकते हैं। दूर क्षितिज तक फैली जमीन, जमीन शब्द का अर्थ होता है बच्चों भूमि या पृथ्वी कह सकते हैं। जमीन और आसमान को छूने वाली उनकी नजरें, यह क्या करती थी? प्रकृति को बांध लेती थी। तो ये हो गया प्रश्न संख्या एक का उत्तर। दूसरा प्रश्न हमारा है, बर्ड वॉचर से आपका क्या अभिप्राय है? आप क्या समझते हैं बर्ड वॉचर का मतलब? तो बच्चों, बर्ड वॉचर कहने का मतलब है पक्षी प्रेमी। जो लोग पक्षियों से प्रेम करते हैं उन्हें हम कहते हैं बर्ड वॉचर। बर्ड वॉचर कहने से हमारा अभिप्राय है पक्षी प्रेमी। और सलीम अली क्या थे? तो वह एक बर्ड वॉचर थे, यानी पक्षी प्रेमी थे। तीसरा प्रश्न हमारा है, उन्होंने प्रकृति की दुनिया को कैसे गढ़ा? तो इसका उत्तर आप यहाँ से लिख सकते हैं, उनके लिए प्रकृति में हर तरफ एक हंसती खेलती रहस्य भरी दुनिया पसरी थी और यह दुनिया उन्होंने बड़ी मेहनत से गढ़ी थी। तो आप यहाँ से प्रश्न संख्या तीन का उत्तर लिख सकते हैं। मैंने इसे येलो कलर से हाईलाइट कर दिया है। चौथा प्रश्न हमारा है, जो प्रकृति के प्रभाव में आने के बजाय प्रकृति को अपने प्रभाव में लाने के कायल होते हैं, इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। अब देखिए बच्चों, इस पंक्ति का आशय है प्रकृति से नज़दीकी, यानी प्रकृति से जुड़े होना। यह क्या कहलाता है? प्रकृति को अपने प्रभाव में लाने के कायल बना लेना। तो यहाँ पे हम इस प्रकार इसका आंसर लिखेंगे। इस पंक्ति का आशय है प्रकृति से नज़दीकी। अब देखिए बच्चों, नज़दीकी कहने का अर्थ है प्रकृति से जुड़े होना।
देखिए बच्चों, इस पंक्ति का आशय है प्रकृति से नज़दीकी। सालिम अली जो प्रकृति प्रेमी थे, उन्होंने लोगों की प्राकृतिक दृष्टिकोण को बदला। और यह प्राकृतिक दृष्टिकोण कैसे बदला? तो उन्होंने प्रकृति से संबंधित बहुत से रहस्य दुनिया के सामने रखे, तब जाकर के लोगों की दृष्टिकोण जो है वह प्रकृति के प्रति बदली। अगला प्रश्न हमारा है, सालिम अली एकांत क्षणों में क्या करते थे? तो क्या करते थे बच्चों? इसका उत्तर आप लिखेंगे, सालिम अली एकांत क्षणों में प्राकृतिक सुंदरता को निहारते थे। तो सालिम अली एकांत क्षणों में प्राकृतिक सुंदरता को निहारा करते थे। तो बच्चों, आज का ये वर्कशीट यहीं समाप्त होता है। वर्कशीट आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य सूचित करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे वीडियो से वर्कशीट नंबर 72 को सॉल्व करने में आपके दोस्तों को हेल्प मिल सके। बच्चों, आप हमें कमेंट में बताएं कि आज का जो गद्यांश है वह किस चैप्टर से लिया गया है। तो मिलते हैं अगले वर्कशीट में। आप सबका धन्यवाद।